जय श्री कृष्णा दोस्तों, B S Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको मासिक धर्म यानी पीरियड्स में हमें व्रत करना चाहिए कि नहीं, कितने दिन बाद हम मतलब पाठ पूजा कर सकते हैं और कितने मतलब अगर व्रत के बीच में अगर हमें मासिक धर्म हो गया है तो वो व्रत खंडित होगा या मतलब काउंट में आएगा कि नहीं। देखिए आज मैं आपको शास्त्रों के अनुसार जो शास्त्रों में वर्णित है कि मासिक धर्म में महिलाओं को किन नियमों का पालन करना चाहिए उसकी संपूर्ण जानकारी दे रही हूँ। दोस्तों उसे जानने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों हमारे शास्त्रों के अनुसार देखिए जो मासिक धर्म होते हैं उसमें स्त्री बहुत ही अशुद्ध मानी जाती है। तीन दिन तक उसे देखिए रसोई का रसोई भी नहीं बनानी चाहिए और पाठ पूजा से तो वो वर्जित मानी ही जाती है। जिन भी महिलाओं को देखिए तीन दिन तक या चार दिन तक मतलब पीरियड्स होते हैं, ब्लडिंग होती है, तो वो पाँचवें दिन मतलब छठे दिन शुद्ध मानी जाती है। उस दिन सिर धोकर देखिए पाँचवें दिन तो वो रसोई बना सकती है और पाठ पूजा देखिए जब बिल्कुल ही उनको बंद हो जाता है तीसरे चौथे दिन तो वो छठे दिन से मतलब पाठ पूजा कर सकती है, मतलब प्रसाद वगैरह बना सकती है, मतलब पूजा पाठ मतलब शिवलिंग पर जल अर्पित कर सकती है, मंदिर जा सकती है छठे दिन से। लेकिन देखिए जिन भी महिलाओं को छठे सातवें दिन तक मतलब पीरियड्स होते हैं, ब्लडिंग होती है, तो उनको देखिए जब वो बिल्कुल बंद हो जाती हैं तब उनको मतलब आठवें दिन से शुद्ध मानी जाती है। मतलब अगर देखिए किसी बीमारी हारी बीमारी के चलते अगर उनको पंद्रह दिन में बीस दिन में मतलब पीरियड्स होते हैं तो देखिए वो रसोई तो बना सकती हैं पाँचवें चौथे दिन से, लेकिन पाठ पूजा उनको नहीं करनी चाहिए, मंदिर वगैरह या प्रसाद वगैरह उनको नहीं बनाना चाहिए। इन चीज़ों से वो वर्जित मानी जाती हैं। अगर उनको अगर बीमारी के तौर पर भी अगर पंद्रह बीस दिन में अगर उनको पीरियड्स होते हैं तो अगर आपको देखिए छठे सातवें दिन तक मतलब पीरियड्स होते हैं, आप देखिए रसोई तो बना सकती है लेकिन पाठ पूजा या प्रसाद या पूजा की चीज़ों को स्पर्श नहीं कर सकती, इसमें वर्जित माना गया। दोस्तों देखिए जितने नियम आपसे निभाए जाए उतने निभाने चाहिए। देखिए इन दिनों में मतलब पति से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि इसमें देखिए बीमारी का भी डर रहता है, संक्रमण होने का भी डर रहता है। तो इन दिनों को जितना हो सके मतलब तीन चार दिन तक अपने हस्बैंड से भी दूर रहना चाहिए। और देखिए अगर आपने कभी जैसे गुरुवार के व्रत होते हैं, सोमवार के व्रत होते हैं, या कोई भी व्रत आपने शुरू कर रखे हैं, अगर आपने पाठ पूजा कर ली है अगर उसके बाद आपको जैसे पीरियड्स हो गए हैं तो देखिए वो व्रत खंडित नहीं माना जाता, वो काउंट में ही आ जाता है, मतलब उसकी जो मान्यता है वो मानी जाती है। लेकिन देखिए अगर आपने पाठ पूजा नहीं की है, अगर आपने मतलब अभी आप नहा धो के जैसे पूजा करने के लिए तैयार हुए हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको पीरियड्स हो गए हैं तो आपको व्रत नहीं करना चाहिए और वो व्रत आपका काउंट में भी नहीं आता। इसीलिए देखिए कई बार ऐसा होता है कि हमें पता नहीं चलता कि हमने मतलब पाठ पूजा के बीच में अगर हमारे जैसे पीरियड्स हो जाता है, मासिक धर्म आ जाता है और हमें नहीं पता है और गलतीवश हमने पाठ पूजा कर लिया है, तब तो देखिए तो हमें उसका दोष नहीं लगता। लेकिन अगर आपने जानबूझ के आपको पता होते हुए भी आपने अगर मतलब पाठ पूजा की चीज़ों को छुआ है या आप पाठ पूजा कर रहे हैं तो आपको बहुत दोष लगता है उसका। देखिए इन्हीं दोषों को से बचने के लिए एक व्रत भी बनाया गया है, ऋषि पंचमी का व्रत, जो हरितालिका व्रत के बाद आता है पंचमी को, ऋषि पंचमी का व्रत। उसमें देखिए इसी मतलब इन दिनों में अगर हमसे जैसे कोई गलती हो जाती है या हम मतलब पाठ पूजा की चीज़ों को स्पर्श कर लेते हैं या मतलब जो भी अगर हमसे गलती से इन चीज़ों इन दिनों में पाप हो जाता है तो इनसे मुक्ति के लिए वो व्रत बनाया गया है, ऋषि पंचमी का व्रत। दोस्तों देखिए कुछ व्रत ऐसे होते हैं जिनको हम आ, मतलब कभी भी छोड़ नहीं सकते, कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। चाहे आप मासिक धर्म में भी हो तब भी वो व्रत हमें करने ही होते हैं, लेकिन उनके क्या नियम होते हैं दोस्तों। जैसे देखिए करवा चौथ का व्रत है, सकट चौथ जो मतलब बच्चों के लिए रखा जाता है, करवा चौथ पति के लिए रखा जाता है, और अहोई अष्टमी का व्रत। ये तीन व्रत ऐसे होते हैं जिनको अगर शादीशुदा मतलब महिला है तो उसको नहीं छोड़ना चाहिए। देखिए आप पूजा नहीं कर सकते, आपको पता है आप आपको पीरियड्स चल रहे हैं लेकिन व्रत आ गया है तो आपको देखिए व्रत रखना ही होता है। लेकिन आप अपनी पूजा किसी भी सुहागन महिला या अपने घर में किसी भी महिला से पूजा करा सकती है, लेकिन व्रत आपको ही रखना होता है, आपको ही मतलब भूखा रहना पड़ता है। तो ये व्रत ऐसे होते हैं जो नहीं छोड़े जाते, जैसे संतान के लिए होता है सकट सकट चौथ का व्रत होता है, इसमें भी देखिए निर्जला व्रत होता है। तो इसमें आप पूजा चाहे अपने हस्बैंड से करवा लें या आपके घर में कोई दूसरी महिला है मतलब सुहागन महिला या मतलब अपने आस पड़ोस की महिला से पूजा करा सकती हैं, लेकिन व्रत आपको स्वयं ही करना होता है। और जब आप व्रत खोलती हैं तब भी जल, जैसे चंद्रमा को जल अर्पित करते हैं तो आपका हस्बैंड दे सकता है या कोई सुहागन महिला दे सकती है, लेकिन व्रत आपको नहीं छोड़ना होता है। तो और दूसरे जो व्रत होते हैं जैसे गुरुवार का व्रत है या सोमवार का व्रत है, देखिए उसमें आप कंटिन्यू जैसे सोलह सोमवार रखें या सोलह गुरुवार के रखें, अगर आपको देखिए पीरियड्स है तब आपको उन दिनों में व्रत नहीं करना चाहिए और वो व्रत काउंट में भी नहीं आता। और देखिए जब हम पीरियड्स में उन व्रतों को छोड़ते हैं तो वो खंडित नहीं माने जाते। आप उन उस उस दिन को छोड़ दें और जब शुद्ध हो जाते हैं तो जब व्रत रखते हैं तो उस दिन से उनको काउंट किया करें। दोस्तों मासिक धर्म देखिए एक आ, मतलब प्रकृति का नियम है कह लीजिए, या भगवान की ही बनाई हुई चीज़ है। तो इन चीज़ों से देखिए अगर हम देखिए जानबूझ के अगर मतलब पाठ पूजा की चीज़ों को स्पर्श कर लेते हैं तब तो देखिए हमें दोष लगता है, लेकिन अगर हमें गलतीवश मतलब हमें नहीं पता है कि हमें मासिक धर्म हो गया है और हमने मतलब इन चीज़ों को छू लिया है, तब देखिए हमें कोई दोष नहीं लगता, क्योंकि ये भी एक मतलब भगवान की बनाई हुई चीज़ है। तो इसीलिए दोस्तों जितना आपसे नियम निभाए जाए उतने निभाने चाहिए। और इन दिनों में हो सके तो पाठ पूजा से देखिए जो मानसिक तौर पर पाठ पूजा है वो कर सकते हैं, लेकिन अपने हाथों से अपने मतलब शरीर से कोई पाठ पूजा नहीं कर सकते। जैसे मानसिक तौर पर पूजा आप कर सकते हैं, जैसे मन में आप भगवान का स्मरण कर सकते हैं और मतलब लेकिन अपने मतलब मंदिर में नहीं जा सकते, अपने हाथों से पाठ पूजा नहीं करनी चाहिए। या आ, मतलब ऐसी चीज़ों को जैसे तुलसी होती है, पेड़ पौधों को भी स्पर्श नहीं करना चाहिए इन दिनों में, नहीं तो वो सूख जाते हैं।
दोस्तों।
देखिए पीरियड्स में यानी मासिक धर्म में जितने नियम निभाए जाए उतने निभाने चाहिए। अगर आपके घर में कोई मतलब खाना बनाने के लिए नहीं है तब तो आप खाना देखिए बना सकती हैं, लेकिन पाठ पूजा आप नहीं कर सकती। जितना हो सके मतलब उतने नियम निभाने चाहिए। अपने पति से भी इन दिनों में दूर अवश्य रहना चाहिए, इससे देखिए हारी बीमारी होने का भी डर होता है। दोस्तों आज मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी है कि आ, आपको मासिक धर्म में मतलब व्रत रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। देखिए कुछ व्रत ऐसे होते हैं जिनको नहीं छोड़ा जाता तो उनको अवश्य करना चाहिए, लेकिन एकादशी का व्रत, नवरात्रे मतलब सोलह सोमवार या फिर गुरुवार के जो व्रत होते हैं उनको आपको नहीं करने चाहिए अगर पीरियड्स हो गए हैं तो। और अगर आपको पूजा करने के बाद पीरियड्स हो जाते हैं तो आप उनको मतलब कंटिन्यू मतलब रख सकती हैं, उनको मतलब खंडित नहीं माना जाता, वो काउंट में आ जाते हैं। देखिए जानबूझ के कोई भी अपने हाथों से आपको मतलब पाप नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर भूल चूक हो जाती है तो उसकी क्षमा हमें अवश्य मिल जाती है। दोस्तों अगर आपको मेरी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर अवश्य करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।